हलो गेमर्स मैं हाजिर हूँ उस वीडियो को लेकर जिसकी रिक्वेस्ट मुझे बहुत टाइम से आ रही थी इतनी टिप्स टिक्स पता चली इंफेक्शन मोड की डिफेंडर्स वाली पर सब बेकार कोई डर्वाते पर चढने को कहता है तो कोई डबे के नीचे छुप जाने को बोलता है हद तो तब हो गई जब किसी ने दीवार में घुशने को बोला पर ये नहीं बताया कि उस दीवार से निकलेंगे कैसे अब निकल ही नहीं सकते तो जीतना तो भूली जाओ मैं बताता हूँ आपको वो सारी टिप्स और ट्रिक्स जिनसे आप जॉंबीज को रोलाओगे भी उन्हें ठकाओगे भी और हर गेम जीतोगे जो बोल रहा हूँ उसका प्रूव भी देना जरूरी है इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी होने वाली है मगर इसके बाद डिफेंडर्स को जॉंबी से कोई शिकायत नहीं रहेगी उन सब गेमर्स को शाउट आउट जिनकी वज़या से मुझे मोटिवेशन मिला ये वीडियो बनाने का आप ऐसे ही मोटिवेट करते रहो गाईज मैं आपके लिए लाता रहूंगा और भी नई ट्रिक्स तो एक प्रो डिफेंडर्स बनने के लिए आपको कुछ बातें द्यान में रखनी पड़ेंगी नमबर एक दूसरे डिफेंडर्स की हमेशा मदद करो अगर नहीं करोगे तो जॉंबी बनकर वो ही तुमारी जान की पीछे पड़ेगा नमबर दो फास्टर स्मार्टर थियोरी अगर वो फास्ट है तो तुम स्मार्ट बनो नमबर तीन सबसे हमेशा दो कदम दूर रहो क्योंकि जॉंबी और वैंकुशर बनने में इनी दो कदम का फास्ला होता है और नमबर चार इने तब तक दोडाओ जब तक ये ठक के पानी ना मांग ले सबसे पहले ये क्लिप देखते हैं इसे देखकर आपको अंदादा लग जाएगा कि जो मैं कह रहा हूँ वो 100% सच है स्टेर्स से उपर आने के बाद मैंने सीधा A की तरफ जंप किया अब इस A के उपर जंप करने के बाद आपको इससे जंप आप्शन की तरफ होते हुए C की तरफ जाना है ये रूट आपको डेली पैक्टिस करना होगा हर वो जॉंबी गेम जिसमें इनीशिली आपको थोड़ा वक्त मिलता है उस वक्त में आपको ये ही पैक्टिस करना होगा क्योंकि एक बार ये आपने पैक्टिस कर लिया फिर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाजी है ठीक ऐसे ही आप इस तरफ निकलोगे B की तरफ पहुँचोगे और यहां भी पहुचने के बाद आपको इस तरफ से जम करने की कोशिश करनी है यहां इस नेक्स्ट बिल्डिंग में आपके पीछे जॉम्बी हाथ दो के पड़े रहेंगे लेकिन उन्हें ये अंदाजा नहीं होगा कि आप किस तरफ से किस तरफ पहुँच जाओगे अब जैसे हमने आज जंप किया तो वो कंफ्यूज होगे क्योंकि वो फास्ट है स्मार्ट नहीं है जैसा कि मैंने बताया दो तीन बार देखेंगे इतने में उन्हें अंदाजा हो पाएगा कि आप किस तरफ जा रहे हो बार बार और इतने में ये मैच खतम हो चुखा होगा मुश्किल से दो तीन मिनिट मिलते हैं जॉंबीज को आपको इंफेक्ट करने के लिए अब ये बार बार हमारे पीछे पड़े हुए हैं लेकिन ये कन्फ्यूज इसलिए हो गए हैं इन्हें समझ में नहीं आ रहा कि किस तरफ पीछा करें स्पीड चाहें इनकी जादा हो हमसे लेकिन पार्ट तो अपना हमी चूज करेंगे कि हमें किस तरफ जाना है अब देखिए वो फिर पीछे आए तो हम एकी तरफ दोबारा जम्प कर दिये हैं जितना हो सके इन्हें स्टेर्स पर रोबने की कोशिश करनी है क्योंकि यही वो वक्त है जहां आपको पॉइंट मिलेंगे सबसे जादा डैमेज आप ए पॉइंट पर यहीं से दे सकते हो यहां घुसने की तीन जगाए हैं या तो सामने से आएंगे या राइट साइड उप मैं किसकी बात कर रहा हूं यहां यही जगाए हैं जहां से जॉंबी कूट सकते हैं बस आपको इन्हीं का ध्यान रगना होगा अब कोशिश यह करनी है आपको वैंकुशर बनते ही कि आप जाधा ओपन में ना रहो ऐसे एरिया में रहो जहां पर आपकी तरफ एक ही साइड स जॉंबी आपाए अगर वह चारो तरफ से आएंगे तो एक बार में चार लोग आपको डामेज देंगे और आपकी हेल्थ चार गुनी डिक्रीज होगी आप कहीं भी रुकोमत घूमते रहो कूटते रहो यही एक चारा है जितना बूस्ट ले सकते हो लो नहीं मिल रहा तो निकलो दूसरी जगा डून दो जितनी भी चोटी चोटी बिल्डिंग्स बनी हुई है इन बिल्डिंग्स के आसपास रहो अंदर बाहर निकलते रहो तब ही आप जॉम्बी को मार्फ आओगे आपकी जो सौर्ड है वो दो बार में ही एक जॉम्बी को लेवल वन या टू ज करेगा तो जॉम्बी केंग है लेकिन जॉम्बी किंग का इलाज भी यही है कि आप इंडोर्स के अंदर बाहर रहो फिलाल जो में ट्रिक है वो हम आगे चलके वीडियो में आपको बताएंगे कि वैंकुशर से आप कैसे गेम जीट सकते हो तो यहां पर जितने भी जॉम्बी हमाही तरफ कूछते रहेंगे हमें सिर्फ कुछ नहीं करना उन्हें मारते रहना है बार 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 अनी बन्दूक्स क्योंकि यही तो गेम है ऐसे ही तो आपको पॉइंट्स मिलेंगी आपको सिर्फ अपना डैल्स करना है फिलाल बस आपको यह कोशिश करनी है कि आप उन्हें अपने नजदीक मताने दो जैसा कि मैंने बताया था सबसे दो कदम दूर रहो जरा सा अभी अगर आपको अंदाजा लगता है कि वह आपके नजदीक आ सकते हैं तो चुप निकलनों वहां से वहां रुपने की क पूरा फायदा उठाओ क्योंकि आप तेज भाग नहीं सकते लेकिन इन से जॉम्बी और आप बिल्कुल सेम स्पीड पर कुछते हो स्पीड कोई अंतर नहीं आता साथ साथ देखते रहो जॉम्बी कहा है जैसे ही जॉम्बी का अंदादा होता है कि वह खरीब आ जाएगा से चुप निकल जाओ दूसरी जगह डून दो आपके पास ए से जाने का फिलाल एक ही रूट है सी की साइड आ सकते हो या फिर एक सेकंड रूट है जो आप इन बिल्डिंग के अंदर गुष्ते हुए वापस स्टेर्स पर पहुंच सकते हो एड बी की तरफ पहुंच सकते ह रूट हमने भी स्टार्टिंग में टैग किया था इसकी मैंने बैक्टिस करने के लिए आपको बोली बस आपको उसी रूट का ध्यान रखना है जितने जॉम्बी मार सकते हो मारते रहो अब यह जो हमारा पॉइंट सी है इसमें उपर व्लॉक पे खड़ा होना काफी एड्वैंटेज है क्योंकि वहीं से आप एजिली अगर जॉम्बी नहीं बनते हो और कोई और बन जाता है तो आपके इंफेक्ट होने के चांसे बहुत ही कम हो जाते हैं वह रूट हमने फिर से फॉलो किया है हम सीधा बी ही तरफ पहुच गए है और यह जितने भी जॉम्बी आते रहेंगे अब यह फिर से पॉइंट आ जाएगा यह सेम भी रिपीट कर रहे हैं सिर्फ डैमेज गेंट करनी कोशिश है जैसे ही जॉम्बी फिर से पास आएगा चुप निकल लेना है दुबारा हमें यहां से यहां से हमारा जाने का सेगिंड रूट बी है या तो हम यहां से बी जा सकते हैं या फिर यहां से हम स्टेर्स पकड़के ऊपर से जॉम्प के थ्रू जाते हुए एप आप सकते है अब जैसे ही जॉम्बी पास आए फिर दूर निकल लो और अपने आप अपनी सीडी यहां से जाते हुए फिर जंप करोगे दो बारा यह पर पहुंच जाओगे जॉम्बी पीछे नहीं छोड़ेंगे वह आते रहेंगे जॉम्बी आते रहेंगे तो आप भी निकलते रहो जॉम्बी किंग पूरी थरह से पीछे पड़ा हुआ है लेकिन उसे समझ नहीं आरा करेंगे तो गाइज यहां से अक्सर ऐसा होगा कि आपको चारो तरफ से जॉम्बी घेर लेंगे फिर आपके पास जादा ऑप्शन नहीं बचते हैं यही ऑप्शन बचता है कि आप इस बिल्दिंग के अंदर बहार निकलते रहो क्योंकि उससे आपको थोड़ा वक्त मिल ज अगर कोई जॉम्बी वहां से निकलना चाहिए अगर कोई जॉम्बी वहां से निकलना चाहिए अगर कोई जॉम्बी वहां से निकला तो यह आपको इंफेक्ट कर सकता है अब यह आपका बैकप प्लैन है लेफ्ट साइड वाजी बिल्डिंग तो आपको किसी जॉंबी को यहां रुपने नहीं रहना है बिल्टी जिए क्योंकि आपका यही ओनली बैकप प्लैन है यहां से निकलने का अगर कोई पीछे जाके बैठ गया तो फिर आप फास जाओगे इसलिए पूरी कोशिश करो कि कोई भी इस लेफ्ट बिल्डिंग में गल्ती से भी घुसना पाए क्योंकि यहां तो आप कोई घुसना है अब देखो कैसे यह जॉंबी किंग परिशान होके लौट गया और यह दूसरा जॉंबी भी परिशान होके लौट गया अब यह जो राइट साइड पर सीडिया है उपर वाली उनी सीडियों से की मेरे तरफ पहुंस सकते हैं उसके लाव और कोई जगा ही नहीं है मेरे पास आने के लिए उनी सीडियों पर बस अब आपको ध्यान रखना है कोई भी बंदा कोई भी जॉंबी अगर आएगा तो उनी सीडियों के बास से आएगा उनी सीडियों से होता है अब जैसे आया तो हम यह आज से निकल जाएंगे अब दो आप्शन है हमारे पास यह तो वाफस बी उपर हम चड़ सकते हैं और अगर बी पे आपको डाउट है कोई और जॉंबी है तो फिर आप सेकंड स्टैर्स ले सकते हो जो एक ही तरफ जाएंगी उपर से जंप करके अब हम फिर आ गया है और यह फिर ठक चुके हैं बुरी तरह अब यह दोड़ दोड़ के परेशान हो चुके हैं लेकिन यह इंफेक्ट नहीं कर बा रहे हैं कोई आप से लेख वाला इस बिल्दिंग या तो राइट वाला वो प्लैटफॉर्म यह लेफ साइड आया तो हमने इसे यहां से फिनिश कर दिया बस उन स्टैर्स को देखते रहो सामने जिन स्टैर्स से जॉंबी आते हैं एक और आया इसको रोकने की कोशिश ही करनी है क्योंकि आगया तो फिर आपको निकलना आए है यह लोकिशन ञए नहीं रहाएगी अब यह आगया तो हम निकल लिए थेको वहीं से आरा पहले ही पता चल जायागा आपको गायज आपको कुछ और सोचने की जरुवत ही नहीं क्योंकि वह जैसे यह आएंगे आपको पताचल और उनने आने से रोकना है इनने जितना डैमज दे सकते हो देते रहो और फिर निगल लो यहां से इस बार हम स्टेर से जाएगी क्योंकि पिछली बार हमने प्लैटफॉर्म लिया था बी वाला आप यहां से हमारे पास फिर दो ऑप्शन हैं बट अमने अ वाला चूस कर लिया क्योंकि यहां से हम डोबारा से रोटेट कर सकते हैं कोई भी उप्शन चूज कर सकते हो आपके पास दो अप्शन है हर जगा फिर से हमें आपने पॉइंट लेंगे तो वैंकुशर कहा कहा जा सकते हैं बी प्लैटफॉर्म से वैंकुशर इस तरफ कूद सकता है क्योंकि वो उदना भी चाहेंगे तो उन्हें देर लगेगी अब यह पीछे से आ गया तो वैंकुशर की हेल्फ जादा होती है अब हमें इतना डर्डने की जरूरत नहीं है अब हमें यही कोशिश करनी है कि इने जितना डैमेज दोबारा दे सकते हैं दे क्योंकि यह रूतीन स्वार्ड में तो मर जाते हैं जॉंभी किंग से थोड़ी दूरी बनाते रखनी है अब देखो क्योंकि यहां दो दो जॉम्बी किंग आ गए हैं तो हमें अपनी वही वाला प्लान कॉंटिन्यू करना होगा हमें इन वॉल्स के आसपास रहना है इस डोड के अंदर भाहर घूमते रहना है क्योंकि यहीं है आपस में फस जाएंगे क्योंकि यह लड़ते आपको चारो तरफ से अटैक नहीं किया जा सकता अब यह स्टेर्स भी बिल्कुल उसी स्टैटजी का हिस्सा है इस पे भी आपको सिर्फ दो ही जॉम भी मार सकते हैं तो उपर से या नीचे से अब यही गाइज वो एक मात्र पॉइंट है अगर जोन आपकी लखी रही जो के अल्मूस्ट हर बार रहती है बहुत कम हैसा होता है कि जो ना रहे इस जोन में आपको सिर्फ पीछे इन बॉक्स के बराफर में बैट जाना है अब यह जो लेफ्ट वाला बॉक्स है जो बिलकुल लेठा हुआ है इस बॉक्स के ही साथ रहना है आपको यही पैचान है राइट साइड से कोई भी जॉम्बी आपको अटेक करना ही साथा कोई भी अगर राइट साइड से अटेक करेगा तो उसे कूद के ही आपको क्लॉ मारना होगा लेफ्ट साइड से ही जॉम्बी आएंगे और आपकी स्वॉर्ड भी लेफ्ट साइड ही डैमेज देगी राइट साइड आप डैमेज नहीं देपा होगे यह देखो लेफ्ट साइड ही अपना फोकस रखो लेकिन अगर कोई भी ऊपर चड़ता है इन बॉक्स के तो आपको फटा-फट खड़े होके उसे हिट देनी है ताकि वो डर के पीछे अटे बस यही बेसिक रूट है आपको बस यही माइड में रखना है बस थोड़ा सा स्मार्ट रहना कोई जॉम्बी आपको कुछ नहीं विगार सकता आप हर गेम जीतोगे तो नीचे कमेंट सेक्षिन में यह बताना मत बूलना के आपको नेक्स टिप्स टिक्स वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में गुडबाय गेमर्स झाल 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 झाल